सो फाइनली दोस्तों, इतने महीने स्पेस में रहने के बाद में और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से डॉक होने के बाद में अब बोइंग का स्टारलाइनर अर्थ पे सक्सेसफुली लैंड कर गया है, जिसकी उम्मीद की नहीं जा रही थी लेकिन हो गई। ये White Sand Space Harbor New Mexico के अंदर लैंड हुआ है। हालांकि इसके अंदर ना सुनीता विलियम थे ना बुच विलमोर थे, क्योंकि एक रिस्क था कि क्या पता ये आता क्या पता नहीं आता। तो उस रिस्क के चलते नासा ने कहा कि भैया नहीं, हम इसके साथ में तो नहीं भेजेंगे अपने एस्ट्रोनॉट, तो इसको अनक्रू ही भेज दो, आता है ठीक है, नहीं आता फिर ठीक है। तो फिलहाल के लिए ये आ गया है। अब इसके ऊपर इंस्पेक्शन होगा, इन्वेस्टिगेशन होगी, क्या दिक्कत आई थी, क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था। और नासा ने कहा है कि भाई बहुत कुछ सीखने को मिला है हमें इस मिशन से कि बोइंग के साथ में कभी भी अगर डील करनी होगी तो दस बार सोचेंगे। दोस्तों टेलीग्राम ने अब अपने कुछ फीचर्स को रिमूव कर दिया है, क्योंकि भैया क्रिमिनल चार्जेस लगे हुए हैं pavel durov के ऊपर, जो कि इनके सीईओ हैं। तो उन्होंने कहा कि भैया चलो कुछ ना कुछ चेंजेस तो लाते ही हैं, फिर आगे से कोई कंट्री नए केसेस ना ले आए कि भैया अब हमारी कंट्री में भी ये हो रहा है। तो भैया इन्होंने पीपल नियर बाय वाला फीचर हटा दिया है कि भैया इसका मिसयूज़ काफ़ी ज़्यादा कर रहे थे क्रिमिनल्स, स्कैमर, फ्रॉड और बॉट्स भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर रहे थे। इससे क्या होता था, आप अपने आसपास के लोगों को सर्च कर पाते थे कि आपके पंद्रह किलोमीटर के रेडियस के अंदर कौन कौन रह रहा है, तो उससे बातचीत हो जाती थी, मिल लेते थे। इस तरीके का फीचर था जिसको उन्होंने बंद करके अब इसको रिप्लेस किया है बिजनेस नियर बाय से। मतलब कि अगर आपको कोई बिजनेस वगैरह करना है, आसपास में ढूंढ रहे हो कि भैया इससे ये खरीदें वो खरीदें, तो इस तरीके की चीज़ों में इसका यूज़ किया जा सकता है। और इसी के साथ साथ इनका एक ब्लॉगिंग टूल होता था टेलीग्राफ, जिसके अंदर से मीडिया अपलोड का एक फीचर हुआ करता था, उसको इन्होंने रिमूव कर दिया है। तो जब अब मीडिया ही अपलोड नहीं कर पाएंगे तो भैया क्राइम कैसा, क्योंकि कई सारे लोग होते थे ना कि वल्गर फिल्म डाल देते थे, अनोनमसली डाल देते थे, पता भी नहीं लगता था किसने डाली किसने नहीं। तो उस तरीके की चीज़ों को भी अब ख़त्म किया गया है। दोस्तों इटली की prime minister Giorgia Meloni Ukraine के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की के साथ में मिली शनिवार को, और शनिवार को मिलने के बाद में उन्होंने एक ही बात कही कि भैया यूक्रेन और रशिया के विवादों को अगर कोई कंट्री सॉल्व कर सकती है तो वो या तो इंडिया कर सकती है और या तो वो चाइना कर सकती है। और इसके बाद ही आज ही खबर आती है कि भैया पीसफुल रेजोल्यूशन के लिए national security adviser Ajit Doval जाने वाले हैं मॉस्को 10 या 11 सितंबर को, और उसके बाद में वहां पर बातचीत की जाएगी किस तरीके से इस मामले को सॉल्व किया जा सकता है, यूक्रेन की तरफ से भी और रशिया की तरफ से भी। हालांकि व्लादिमीर पुतिन ने भी कहा है कि भैया ठीक है, बातचीत कराओ हमारे बीच में और किसी तरीके से बंद करवाओ ये युद्ध, क्योंकि ढाई साल से चल रहा है, ना हमें कुछ मिल रहा ना उन्हें कुछ मिल रहा। हालांकि रशिया ने तो काफ़ी ज़्यादा ज़मीन कब्जा ली है यूक्रेन की, और यूक्रेन ने भी थोड़ी बहुत ज़मीन कब्जाई होगी रशिया की। हालांकि कब्जाई क्या होगी, रशिया उसके लिए भी लड़ रहा है। दोस्तों ज़रा सी बात कितनी बड़ी हो सकती है कि एक इंसान को जेल में भी भिजवा सकती है, वो भी पता नहीं कितने लंबे टाइम के लिए। फ़िलहाल के लिए बंदा चार दिन से जेल में है और ये शायद इसका पांचवा दिन है। ये दरअसल बेंगलुरु का एक ऑटो ड्राइवर है जिसने एक लड़की को थप्पड़ मार दिया, जिसने दो ऑटो बुक करवाए थे ओला ऐप से, क्योंकि पीक आवर था, इसको लगा कि मैं अपनी क्लास के लिए लेट ना हो जाऊं क्योंकि अपनी सहेली के साथ थी, तो इसने दो ऑटो बुक करवा लिए कि जोन सा भी पहले आता है उसमें बैठ के चले जाएंगे। ओवर स्मार्टनेस दिखाई इन्होंने। उसके बाद में एक ऑटो वाला आ जाता है पहले, तो उसमें बैठ जाती है और दूसरा वाला भी आ जाता है उसी टाइम, जिसके बाद में ये उसकी राइड कैंसिल कर देती है,
गलती गलती से कै, कैसा होता है गलती?
आप हरास कर रहे हो। आप हरास कर रहे हो। आप चिल्ला क्यों रहे हो? आप चिल्ला क्यों रहे हो?
नहीं गलती कैसे होता है बोलो।
आप चिल्ला क्यों रहे हो?
हाँ तेरे तेरे बाप देते हैं क्या गैस?
यहीं पे था भैया, वन मिनट दूर ही था आपका ऑटो।
हाँ?
आप चिल्लाइए मत और गाली मत दीजिए, ठीक है? ये फालतू चीजें मत बोलिए मुझे।
और क्या करती है? और क्या करती है?
मैं पुलिस के पास जाऊंगी।
हाँ आ जाओ, चल पुलिस का पास चल।
मैं अलग पुलिस स्टेशन जाऊंगी। मैं आपके साथ क्यों जाऊं?
आ जाओ आ जाओ।
आपका फोन नंबर है, आपका गाड़ी नंबर है, हम कंप्लेन कर देंगे।
जिससे कि वो नाराज़ हो जाता है कि मैं भी आया हूँ, बीस तीस रुपये की गैस मेरी भी लगी है, आपने मेरे को क्यों कैंसिल कर दिया। तो इस बात पे बहस हो जाती है और ये बहस इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि ये जो ड्राइवर होता है ऑटो रिक्शा का, वो महिला का फ़ोन भी छीनने लगता है, अभद्र व्यवहार भी करता है, मतलब गलत सलत बोलता है, बाप बाप पे भी चला जाता है और इसी के साथ साथ ये थप्पड़ भी मार देता है, जिसके बाद में ये ओला में कंप्लेंट करती है, लेकिन ओला वाले तो कुछ भी नहीं करते, जिसके बाद में ये पुलिस कंप्लेंट कर जाती है, जिसके बाद में इस ऑटो रिक्शा वाले को अरेस्ट कर लिया जाता है और अब हो गए हैं इस बात को चार से पाँच दिन। इस ऑटो रिक्शा वाले के मुश्किल से बीस तीस रुपए की गैस लगी होगी, शायद उतनी भी नहीं लगी हो, दस पंद्रह रुपए की लगी होगी। यहाँ पे दो तरीकों से मामला सॉल्व हो सकता था, या तो ये लड़की बीस तीस रुपए दे देती कि चलो सॉरी मेरे से गलती होगी, मैंने दो एक साथ में बुक करवा दिए, या वो ऑटो ड्राइवर छोड़ देता चलो कोई नहीं, ऐसा तो मेरे साथ होता रहता है। अब हुआ ये है कि ये चार पाँच दिनों से जेल में है, बेल के लिए इसको देने पड़ेंगे अब तीस हज़ार रुपये, तब जाके इसको बेल मिलेगी, ऊपर से वकील की फीस अलग। तो मतलब कि बीस तीस रुपए के झगड़े के चक्कर में अब ये तीस हज़ार रुपये अपनी बेल के लिए देगा, ऊपर से लॉयर का खर्चा भी देगा और चार पाँच दिन से ये जेल में है, वो एक अलग ही बैड एक्सपीरियंस ये झेल रहा है। तो मतलब कि अगर ये गुस्से पे थोड़ा सा कंट्रोल कर देता और हंस के चलो जाने देते, चलो बच्ची हैं कल क्लास के लिए जा रही हैं चलो छोड़ देता हूँ, लेकिन वो गुस्सा अब इन पे कई सारे इल्ज़ाम डलवा गया, क्योंकि देखो पुलिस केस तो ऐसी होता है कि एक के बाद एक बढ़ता चला जाता है। एक हो गया कि गलत व्यवहार करने का, एक महिला को अब्यूज़ करने का, और शायद फ़ोन स्नैचिंग का भी लगाया होगा, क्योंकि फ़ोन भी इनका छीनने की कोशिश की गई थी, तो एक वो आरोप भी लगा दिया, और थप्पड़ मारने का अलग है, वो जो अब्यूज़ में आ गया था वो उसी में है। दोस्तों ऑनलाइन मिली लड़कियों पर अगर आपने भरोसा किया तो भैया कभी ना कभी गड़बड़ हो सकती है किसी ना किसी के साथ। सबका एक्सपीरियंस सेम नहीं हो सकता, लेकिन हाँ दिल्ली के एक लड़के का एक्सपीरियंस इतना ज़्यादा बुरा हुआ है कि आप सुनकर हैरान रह जाओगे। दरअसल उस लड़के के पास में amazon prime का अकाउंट था, जिससे कि लड़की ने कहा कि चल मुझे दे दे यार, मेरे को जल्दी ऑर्डर करना है, मेरा ऑर्डर ना जल्दी आ जाएगा अगर मैं करूँगी तो।
कहती है कि गलती से मैंने तेरे एड्रेस पे ऑर्डर कर दिया, चल कुछ नहीं होता, तू मेरा ऑर्डर रिसीव कर लियो। लड़का भी कहता है चल ठीक है कोई नहीं। लेकिन जब वो अपना अकाउंट चेक करता है उसको पता लगता है कि भाई इसने आठ हज़ार के जूते मंगाए हैं और आठ हज़ार के जूते पे करने के लिए मतलब थोड़ा सा वो हिचकिचा रहा था कि कैसे बोलूँ कैसे नहीं बोलूँ, और यही शर्म उसे ले डूबी, क्योंकि फिर लड़की कहती है कि कुछ नहीं होता ना, तू ले लियो, रिसीव कर लियो, पे कर दियो, मैं तुझे पैसे दे दूंगी। लेकिन बाद में होता है क्या है कि जब वो ऑर्डर आ जाता है, लड़का पे भी कर देता है, लड़की आती है मिलने, जूता लेके चली जाती है, कहती है मैं तेरे को पे करती हूँ ना, घर पे पहुँच के पे करती हूँ, और उसके बाद में भाई ब्लॉक, हर तरफ से उसको ब्लॉक कर दिया जाता है और इतना बड़ा वाला कटता है उसका कि वो सोच के हैरान हो जाता है कि भैया ये तो मेरी सारी सेविंग थी जो मैंने इसके ऊपर लुटा दी, आठ हज़ार रुपये के जूते दिलवा दिए, ऊपर से ब्लॉक भी कर गई मुझे, और ना मुझे उसका एड्रेस पता है ना मुझे कुछ पता है, और जो भी पता था हर जगह से तो मैं ब्लॉक ही हो चुका हूँ। तो भैया इतना दिलदार आदमी मत बनो, थोड़ा सा ना करना भी सीखो, थोड़ा सा बोलना भी सीखो कि भाई नहीं है मेरे पास पैसे, तू दे अपने पैसे। ऐसा नहीं होता। इक्वलिटी में बिलीव करता हूँ मैं।